माँ गंगा बहुत पवित्र नदियों में से एक है। वहीं माँ गंगा के जल में लोग अक्सर अपने पाप मिटाने आते हैं और अपने शरीर को शुद्ध करते हैं व अपने मन को शुद्ध करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि माता गंगा ने भी अपने पुत्रों को गंगा में उनकी मुक्ति के लिए बहाया था? आखिर माँ गंगा ने अपने पुत्रों को नदी में क्यों बहा दिया, आइए जानते हैं। हस्तिनापुर के राजा शांतनु एक बार गंगा में स्नान के लिए जा रहे थे, तब उनकी नज़र माँ गंगा पर गई और उन्हें उनसे प्रेम हो गया। उन्होंने माँ गंगा के सामने शादी करने की इच्छा प्रकट की, परंतु माता गंगा ने कहा कि मैं शादी इसी शर्त पर करूंगी जब आप शादी के बाद मुझसे कभी कोई सवाल नहीं पूछेंगे, वरना मैं चली जाऊंगी। राजा शांतनु ने शर्त को स्वीकार कर लिया। जब शादी के बाद शांतनु और माँ गंगा के पहली संतान हुई, तब राजा शांतनु को बेहद खुशी हुई, लेकिन माँ गंगा उसे जल में बहा आए। शर्तानुसार शांतनु उनसे कुछ नहीं पूछ पाए और चुप हो गए। इसी तरह माता गंगा ने अपनी सातों संतानों को बहा दिया। जब वह अपने आठवीं संतान को बहाने जा रही थी, तब शांतनु से रुका नहीं गया और उन्होंने पूछ लिया कि तुम ऐसा क्यों कर रही हो, हमारे पुत्रों को गंगा में क्यों बहा रही हो? तब गंगा ने कहा कि मुझे वशिष्ठ ऋषि का श्राप लगा था कि तुम्हारे पुत्र धरती लोक में आएंगे, इसलिए मैं उनकी मुक्ति के लिए गंगा में बहा रही थी। मां गंगा के आठ पुत्र वसु थे, जिनको ऋषि वशिष्ठ का श्राप लगा था कि ये पुत्र धरती पर जन्म लेंगे और दुख झेलेंगे, लेकिन आपने आज मुझे टोक दिया, इसलिए मैं इस पुत्र को नहीं बहाऊंगी, बल्कि यह पुत्र धरती पर ही रहेगा। ये आगे चलकर भीष्म पितामह बने थे।